तो आज हमने लिए हैं हीरो के कुछ जेन्युइन स्पेयर पार्ट जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इनकी unboxing दिखाएंगे, इनके प्राइस और इनका पार्ट नंबर देखेंगे। लेकिन एक बहुत अच्छी खासियत इन सभी पार्टों के अंदर ये है कि ये है तो सिंगल सिंगल, लेकिन बहुत सारी गाड़ियों में यही पार्ट्स लग जाते हैं, यानी कि पार्ट्स एक है और फ़ायदे इनके अनेक हैं। तो वीडियो शुरू करें उससे पहले चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो क्या क्या है हमारे पास पहले वो देख लेते हैं। देखिए ये हाउस पाइप की रबड़ है, ये नंबर प्लेट स्टे है और ये के लेडीज़ फुटरेस है, साइलेंसर अपर कवर है और एक ये हैंडल बार है। तो सबसे पहले हम देखते हैं हाउस पाइप की रबड़। इसको हाउस पाइप की रबड़ बोलते हैं, हीरो की जेन्युइन है। तो चलिए इसका सबसे पहले पार्ट नंबर देखते हैं। देखिए पार्ट नंबर इसका ये रहा one seven two five three double A E three double zero S, ये इसका पार्ट नंबर है। और देखिए यहाँ पे ट्यूब एयर क्लीनर ये लिखा हुआ है और मैन्युफैक्चरिंग डेट जनवरी दो हज़ार चौबीस की है। और एम आर पी देखिए कितनी इसकी कम है, सिर्फ सतहत्तर रुपये की ये रबड़ है, यानी कि सेवेंटी सेवन रुपये का ये पूरा इतना बड़ा पार्ट्स है। तो चलिए इसकी unboxing करते हैं, निकालते हैं बाहर और देखते हैं कि ये किस किस गाड़ी के अंदर लग जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हाउस पाइप की रबड़ है और ये लगती कहाँ पे है ये मैं आपको बता देता हूँ। ये एयर फिल्टर के अंदर लगती है। यहाँ से ये इतना जो हिस्सा है ये एयर फिल्टर के अंदर रहता है और ये वाला जो है वो बाहर निकलता है। यहाँ पे हमारा कार्बोरेटर जो है वो फिक्स हो जाता है। बी एस सिक्स से जितने भी पहले वाले मॉडल हैं सभी स्प्लेंडर एच एफ डीलक्स और जितने भी स्प्लेंडर के मॉडल हैं सभी के अंदर ये लग जाएगा। सुपर ग्लैमर सभी गाड़ियों के अंदर लगभग लगभग यही वाली रबड़ लग जाएगी। तो सिर्फ सेवेंटी सेवन रुपीज़ की ये रबड़ है। ऐसे ही और भी बहुत सारे पार्ट हैं, चलिए इसको रखते हैं और दूसरा वाला देखते हैं। तो दूसरा जो पार्ट है वो है हमारे पास नंबर प्लेट की स्टे। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसका हम पार्ट नंबर देखें unboxing करने से पहले, तो पार्ट नंबर यहाँ पे देख सकते हैं six four three one five K W A nine four zero S, ये इसका पार्ट नंबर है। और स्टे फ्रंट यहाँ पे देखिए एफ आर लिखा है, इसका मतलब होता है फ्रंट नंबर प्लेट। ये नंबर प्लेट की स्टे है, ग्यारहवां महीना दो हज़ार तेईस मैन्युफैक्चरिंग डेट है। नेट क्वांटिटी वन पीस है, सिर्फ पचानवे रुपये की है। और इसके unboxing करते हैं, दिखाते हैं और किन किन गाड़ियों में ये लगेगी वो भी आपको बताते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर प्लेट की स्टे है। यहाँ ये वाले जो बोल्ट हैं ये टी के अंदर टाइट हो जाते हैं और ये वाला हमारा फ्रंट का साइड होता है और इन पेचों के अंदर यहाँ पे नंबर प्लेट हमारी फ्रंट वाली लग जाती है। ये जो है हमारे पास पैशन की है, तो ये भी पैशन के सारे मॉडल में लग जाएगी। और एम आर पी जो है बहुत कम है, सिर्फ पचानवे रुपये की है और क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, पेंट भी काफ़ी अच्छा है और काफ़ी हैवी मटेरियल की है ये। तो चलिए इसको भी रख देते हैं। तो तीसरा वाला जो पार्ट है वो है हमारे पास साइलेंसर कवर। ये देखिए अपर वाला साइलेंसर कवर है स्प्लेंडर ओल्ड मॉडल का। इसकी unboxing करें उससे पहले हम इसका पार्ट नंबर देख लेते हैं। देखिए पार्ट नंबर इसका ये है One eight two four one K C C नौ सौ ऐसी इसका पार्ट नंबर है। और ये जो कवर है ये साइलेंसर के अपर वाला कवर है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं नेट क्वांटिटी वन पीस है। मैन्युफैक्चरिंग डेट जो है पाँचवा महीना दो हज़ार उन्नीस की है। ये काफ़ी पुराना है और एम आर पी जो है इसकी अभी तो मेरे ख्याल से बड़ी हुई होगी, लेकिन ये काफ़ी पुराना है इसलिए थोड़ी सी कम है, एक सौ पंद्रह रुपये अभी फ़िलहाल इसकी एम आर पी है। तो चलिए इसकी unboxing करते हैं और निकालते हैं इसको बाहर और देखते हैं क्या इसकी क्वालिटी है और किन किन गाड़ियों के अंदर आप इसको लगा सकते हैं। यहाँ पे देखिए कितनी प्रीमियम इसकी क्वालिटी है और जो फिनिशिंग है इसकी भाई बहुत ही बढ़िया है। और इसके ऊपर जो निकल किया हुआ है भाई क्या लाइट मार रहा है, ये बहुत ही बढ़िया प्यारी फिनिशिंग के साथ ये आता है। बहुत पहले स्प्लेंडर के अंदर आता था, ओल्ड मॉडल के अंदर। तो काफ़ी सस्ती ये प्लेट है, क्वालिटी जो है वो काफ़ी बेहतर है। आप यहाँ से देख सकते हैं एक सौ पंद्रह रुपये सिर्फ इसकी एम आर पी है। तो चलिए इसको भी रख देते हैं। तो ये है हमारे पास लेडीज़ फुटरेस और फटाफट इसको हम निकाल लेते हैं बाहर। ये देखिए ये हमने निकाल ली है बाहर और ये कुछ इस तरीके से लगती है। यहाँ पे जब लेडीज़ गाड़ी के ऊपर बैठती हैं तो यहीं पे पैर रख के इसके ऊपर बैठती हैं। तो ये जो है यहाँ बोल्टों में कसा जाता है, साड़ी गार्ड जो होता है उसके साथ में ये लगता है। तो ज़्यादातर हमारा साड़ी गार्ड ख़राब नहीं होता है, यही ख़राब होता है क्योंकि इसके ऊपर लोड आता है और ये वाले जो नक्खे होते हैं यहाँ से इसके हॉल बड़े हो जाते हैं या तो फिर यहाँ से वेल्डिंग वगैरह टूट जाती है। और ये जो है लोकल बिल्कुल भी कामयाब नहीं होते हैं, जेन्युइन ही कामयाब होते हैं क्योंकि उसके ऊपर बहुत सारा वेट आता है इसलिए। तो इसकी जो एम आर पी है सिर्फ एक सौ पैंतीस रुपये है, काफ़ी सस्ता है ये हीरो का जेन्युइन ब्लैक कलर के अंदर। और जो वाइट वाला आता है यानी कि निकल वाला आता है उसकी भी जो एम आर पी है वो भी लगभग लगभग सेम ही होती है। तो ये भी काफ़ी सस्ता है और जितनी भी गाड़ियों में आप इसको लगाएंगे, H F Deluxe, Splendor, Splendor के जितने भी मॉडल हैं सभी के अंदर ये लग जाएगा। तो बहुत सस्ता है और बहुत ही बढ़िया है। पांचवा और आखिरी पार्ट हमारे पास है हैंडल बार। ये मुझे लगता है और पार्ट के मुकाबले थोड़ा सा महंगा है। तो चलिए इसकी unboxing करते हैं, इसके प्राइस दिखाते हैं। उससे पहले हम इसका पार्ट नंबर देखते हैं। देखिए five three one double zero K T C नौ सौ ऐसी इसका पार्ट नंबर है। आठवां महीना दो हज़ार तेईस मैन्युफैक्चरिंग डेट है। और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है pipe steering handle, handle bar भी बोलते हैं और हैंडल पाइप भी बोलते हैं। और नेट क्वांटिटी वन पीस है और एम आर पी जो है चार सौ नब्बे रुपये है। थोड़ा सा महंगा है लेकिन बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत सारी बाइकों के अंदर लग जाता है और हीरो का जेन्युइन है। तो पन्नी रखते हैं साइड, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये काफ़ी बड़ा है और हैंडल बार की क्वालिटी जो है वो काफ़ी ज़बरदस्त है, बहुत ही बढ़िया प्रीमियम इसकी क्वालिटी है। और पार्ट नंबर वगैरह देखिए यहाँ पे इसका लिखा हुआ है, यहाँ आप देख सकते हैं।
और काफ़ी हैवी ये हैंडल है और निकल की जो क्वालिटी है ये भी काफ़ी बेहतर है और फिनिशिंग भी इसकी काफ़ी अच्छी है। तो ये हैंडल बार आप जितनी भी बाइक में लगाना चाहते हैं बहुत ही आसानी के साथ लगा सकते हैं। स्प्लेंडर के जितने भी मॉडल हैं, न्यू से लेके ओल्ड तक, दो हज़ार दस बारह मॉडल, आठ मॉडल, नौ मॉडल, दो हज़ार पंद्रह, सोलह, सत्रह सभी के अंदर लग जाएगा। एच एफ डीलक्स के अंदर भी लग जाएगा, सुपर स्प्लेंडर और आपकी ग्लैमर सभी के अंदर यही वाला हैंडल लग जाएगा। और एम आर पी जो है चार सौ नब्बे रुपये है इसकी। थोड़ा सा मुझे महंगा लगा, लेकिन क्वालिटी जो है वो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही प्रीमियम है और काफ़ी हैवी ये हैंडल है। तो आज हमने जितने भी पुर्जे देखे हैं ये हैं तो सिंगल, लेकिन सिंगल है तो देखने में, लेकिन बहुत सारी गाड़ियों में यही लग जाते हैं। जैसे कि हैंडल है, ये भी बहुत सारी गाड़ियों में लग जाएगा। लेडीज़ फुट रेस है, हाउस पाइप की रबड़ है और नंबर प्लेट की स्टे है, ये तो पैशन की है, लेकिन ये वाला जो कवर है ये भी आप अगर किसी भी गाड़ी में लगाना चाहें स्प्लेंडर के जितने भी मॉडल में सभी में लगभग लग जाएगा। थोड़ा बहुत यहाँ आ, ये जो पेज है इनका फ़र्क आ सकता है, लेकिन अगर लगाना चाहें तो आप लग जाएगा। तो इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं किसी और दिन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।